नमस्कार। अभी हाल ही में केंद्र सरकार ने, मोदी गवर्नमेंट ने 4 राज्यसभा सांसद को नॉमिनेट किया है। आखिर राज्यसभा में सांसदों को नॉमिनेट क्यों किया जाता है? ये लोग कौन होते हैं? आखिर ये लोग विधानसभा सदस्यों द्वारा चुनकर क्यों नहीं आते? इनको नॉमिनेट करने का पावर कहां से आता है और इनको नॉमिनेट करने की जरूरत क्यों पड़ी? इसके पीछे संविधान विशेषज्ञ जिन्होंने संविधान क्रिएट किया, उनका क्या मकसद रहा था कि इन 12 सदस्यों को नॉमिनेट किया जाए अपने राज्यसभा सांसद में, जो राजनीति से रिलेटेड न हो, जो दूसरे किसी फील्ड से रिलेटेड हो। तो आज अपन जानेंगे कि राज्यसभा में 12 जो सदस्य होते हैं बिना राजनीति के आते हैं, नॉमिनेट हो गए, वो कौन होते हैं और उनको क्यों नॉमिनेट किया जाता है। देखिए, अभी वर्तमान में राज्यसभा सांसद के 250 कुल सांसद हैं, लेकिन वर्तमान अभी 245 हैं। इतनी संख्या हो सकती है 250, लेकिन वर्तमान में भी 245 है, जिसमें से 233 सदस्य जितने भी राज्य अपने जो राज्य हैं उनके राज्य के विधानसभा सदस्यों के द्वारा चुनकर आते हैं। उनमें इसके अलावा 12 सदस्य rashtrapati के द्वारा मनोनीत किए जाते हैं। अब सवाल यही आ रहा है कि 233 सदस्य तो विधानसभा सदस्यों के द्वारा निर्वाचित होकर आते हैं, वो वोट डालते हैं तो फिर सदस्य निर्वाचित होते हैं। 12 सदस्य rashtrapati क्यों नॉमिनेट करते हैं? उनके पास ऐसा पावर क्या है जो वो नॉमिनेट करते हैं? देखिए, अभी हाल ही में कौन 4 सदस्य नॉमिनेट हुए वो भी देखिए आप। धाविका PT Usha, Telugu script writer V Vijayendra Prasad, संगीतज्ञ इलैया राजा और आध्यात्मिक गुरु वीरेंद्र हेगड़े। इन 4 जनों को अभी हाल ही में लेटेस्ट rashtrapati के द्वारा राज्यसभा में नॉमिनेट किया गया है। एक बात आप ध्यान रखना, जो विधानसभा के जो सदस्य चुनकर आते हैं और rashtrapati के द्वारा नॉमिनेट किए जाते हैं, दोनों का कार्यकाल हमेशा सेम रहता है। ध्यान रखना, डिफरेंस नहीं रहता है। दोनों को वही तनख्वाह मिलती है, दोनों को वही सैलरी भत्ते मिलते हैं और दोनों सदस्यों का वही कार्य रहता है जो विधानसभा सदस्यों के द्वारा निर्वाचित होकर आते हैं और rashtrapati के द्वारा मनोनीत होते हैं। सिर्फ एक अंतर रहता है, वो क्या रहता है देखिए आप।
विधानसभा के द्वारा निर्वाचित सदस्य राष्ट्रपति चुनाव में भाग ले सकते हैं, लेकिन जो राष्ट्रपति नॉमिनेट करते हैं इन 12 सदस्यों को, वो राष्ट्रपति चुनाव में राष्ट्रपति चुनाव में भाग नहीं ले सकते हैं। ये ध्यान रखना, मेजर डिफरेंस आपके जीके के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है। हाँ, लेकिन ये 12 नॉमिनेट सदस्य उपराष्ट्रपति चुनाव में भाग ले सकते हैं। यही क्वेश्चन पूछा जाता है आजकल जीके में। राज्यसभा सांसद में जो 12 सदस्य नॉमिनेट होते हैं राष्ट्रपति के द्वारा, वो राष्ट्रपति चुनाव में भाग नहीं लेते हैं, लेकिन उपराष्ट्रपति चुनाव में भाग लेते हैं। दोनों में डिफरेंस देख लेना। बाकी दोनों के समान कार्य है, समान वेतन है, समान कार्यकाल है और समान कार्य करते हैं, बस ये एक डिफरेंस रहता है। अब इनको नॉमिनेट क्यों किया जाता है ये देखिए आप, मनोनीत क्यों? आर्टिकल 80, अपने संविधान में आर्टिकल 80 के तहत एक प्रावधान बनाया गया है संविधान निर्माताओं के द्वारा। जब संविधान निर्मित हो रहा था तो इन्होंने एक सोचा कि कुछ सदस्य राज्यसभा में ऐसे होने चाहिए जो राजनीति से रिलेटेड ना हो, ऐसे होने चाहिए जो समाज में विशेष कार्य किए हों, जो खेल के क्षेत्र में विशेष कार्य किया हो, जो आध्यात्मिक के क्षेत्र में विशेष कार्य किया हो, जो विज्ञान के क्षेत्र में विशेष कार्य किया हो, जो समाज में अच्छा प्रभाव डालते हैं, ऐसे 12 सदस्यों को राज्यसभा में नॉमिनेट किया जाना चाहिए। संविधान विशेषज्ञों की यह राय थी कि राजनीति से हटकर भी ऐसे लोग राज्यसभा में आने चाहिए जो राज्यसभा की शोभा बढ़ाए, राज्यसभा को अच्छा नॉलेज दें और राज्यसभा का स्तर ऊपर उठे। तो सब ने यह राय मानी और इन्होंने एक डिसाइड किया कि 12 सदस्य ऐसे होने चाहिए जो राजनीति से हटकर होने चाहिए और राज्यसभा में चुनकर आने चाहिए। तो फिर राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत किया जाना किया। लेकिन आपको पता है ये जो प्रावधान है, ये जो आर्टिकल है कहाँ से लिया? यह आयरलैंड के संविधान से लिए। ये ध्यान रखना, आपके जीके में आ सकता है। 12 जो राष्ट्रपति सदस्य नॉमिनेट करते हैं ना राज्यसभा में सदस्य, ये जो प्रावधान है, ये जो आर्टिकल है, ये आयरलैंड से लिया है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। अब देखिए आप, ये लोग कौन होते हैं, ये लोग कौन होते हैं? अभी मैंने बताया आपको, साहित्य, खेल, कला, समाज सेवा और विज्ञान, ये लोग इस फील्ड से जुड़े होते हैं। इनको राष्ट्रपति के द्वारा नॉमिनेट किया जाता है और केंद्र सरकार की सिफारिश के द्वारा नॉमिनेट किया जाता है। यह आप ध्यान रखना, राष्ट्रपति अपनी मन मर्जी से नहीं कर सकता है। हमेशा राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या उनकी कैबिनेट के सिफारिश के बल पर ही ये 12 सदस्य नॉमिनेट करते हैं। तो आज आपने जाना कि राज्यसभा में ये 12 सदस्य कौन होते हैं, इनको नॉमिनेट क्यों किया जाता है, इसके पीछे क्या कारण है और ये लोग कौन होते हैं।